नमस्ते दोस्तों, नवरात्रि की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। नवरात्रि पर आप सभी ने व्रत तो रखा होगा और व्रत में भूख भी लगती ही है, तो हमने व्रत के लिए बनाई है sabudana khichdi, जो कि बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी। आप खुद ही देख रहे होंगे कितना दाना दाना इसका अलग बना है, बहुत ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आया है और वैसे ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। खट्टी मीठी सी खिचड़ी है। इसमें हमने नींबू बिल्कुल नहीं डाला है। ये हमने स्टार्टिंग में नींबू आपको इसलिए दिखाया है, यदि आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन हमने इसमें नींबू का यूज़ किया नहीं है। बहुत ज़्यादा टेस्टी खिचड़ी बनी है। चलिए बनाते हैं। तो खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि साबूदाना को किस तरह से भिगोना पड़ता है खिचड़ी के लिए। तो हमने एक कटोरी साबूदाना लिया है, इसे छान लिया है ताकि इसका स्टार्च जो होता है पतला पतला बुरा वो निकल जाए। अब हमने इसे बाउल में डाल दिया है। पानी इतना डालना है कि साबूदाना आपका इसमें डूब जाए, बिल्कुल इससे एक इंच ऊपर भी आपका पानी नहीं आना चाहिए, बस इतना ही कि साबूदाना उसमें पूरी तरह से डूब जाए। आप देख सकते हैं साबूदाना डूब चुका है पूरा, उससे एक इंच भी पानी ऊपर नहीं है। इसे फ्लैट कर दीजिए और इसे ढक दीजिए। ढकना पूरी अच्छी तरह से कवर करना है इसे, मतलब इसमें हवा नहीं जानी चाहिए, इसलिए बिल्कुल अच्छी तरह से कवर करना है, तभी ये बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। बस इसे चार से छः घंटे के लिए रख दीजिए। हमने इसे रात पर रखा था क्योंकि रात को भिगोया है साबूदाना, इसलिए सुबह मॉर्निंग में देखेंगे कैसे भीगता है ये। तो बस अब सुबह हो चुकी है, तो सुबह ये देखिए किस तरह से भिगोया है हमने ये साबूदाना। दाना दाना कितना फूल चुका है और बिल्कुल सारा दाना अलग अलग है। हम आपको दाने को प्रेस करके भी दिखाएंगे कि दाना बिल्कुल अच्छे से पिस रहा है, मतलब कोई दाना खड़ा खड़ा नहीं है, बिल्कुल अच्छे से भीगा हुआ साबूदाना है ये। बस खिचड़ी के लिए हमें इसी तरह का साबूदाना चाहिए ताकि खिचड़ी चिपचिपे नहीं बने। तो आपको भी बिल्कुल इसी तरह से साबूदाना को भिगोना है। तो खिचड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। आप पैन में मूंगफली डाल दें। सबसे पहले आधा कटोरी मूंगफली ली है। यदि आपकी भुनी हुई मूंगफली है तो आपको भूनने की ज़रूरत नहीं है। हमारी कच्ची मूंगफली है इसलिए हम इसे थोड़ा सा भून रहे हैं। बस इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि थोड़ी क्रिस्पी हो जाए और भून के इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मिक्सी में इसे हम पीस लेंगे। इसे हमें थोड़ा दरदरा ही पीसना है, रफली ग्राइंड करना है हमें इसे मोटा मोटा सा। कुछ इसमें मूंगफली के दाने रह जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे इस तरह से पीस लेंगे। इसे रुक रुक कर पीसना है क्योंकि यदि आप एक साथ पीस लेंगे तो ये पीनट बटर टाइप बन जाएगा एक तरह से। रुक रुक कर पीसे थोड़ा। और बस ये देखिए मूंगफली भी हमने पीस ली है। ये जो पीसी हुई मूंगफली है इसे हम डाल देंगे साबूदाना के बीच। पहले एक बाउल में साबूदाना डाल दीजिए और मूंगफली डाल दीजिए। मूंगफली के साथ क्या करना है, हमें साबूदाना को अच्छे से कोट करना है, इसलिए इसमें डाल देंगे हम साथ में आधा चम्मच चीनी का। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे मीठी बनेगी, मीठी नहीं बनेगी। इसमें आधा चम्मच नमक डालें, आधा चम्मच चीनी का डालें। चीनी ज़रूर डालें, बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा चीनी का इसमें। अच्छे से मिक्स कर देना है, इतने अच्छे से मिक्स करना है कि अच्छे से साबूदाना के साथ मूंगफली कोट हो जाए, मतलब साबूदाना के दाने पे मूंगफली की कोटिंग चढ़ जाए। बस ये भी देखिए कोट करके हमने रख ली है साइड में।
साबूदाना, ये देखिए बिल्कुल। अब हमने एक पैन में ले लेना है तेल। आप तेल की जगह घी भी ले सकते हैं, घी लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन हमने रिफाइंड ऑयल लिया है दो चम्मच। इसमें डाल देंगे हम आलू। आलू बॉयल किया हुआ आलू है, आप चाहे तो कच्चा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसे भूनने में ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन हमने बॉयल आलू लिया है। बॉयल आलू को हम तेल में इसलिए फ्राई कर रहे हैं ताकि इसमें थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाए और उसके बाद क्या होगा, खिचड़ी में ये जो है पिसेगा नहीं, मतलब आलू होते हैं ना पिस जाते हैं जब हम उसे चलाते हैं तो। फ्राई करने से क्या होगा, ये जो आलू है खड़ा खड़ा सा रहेगा और उसका अच्छा सा टेस्ट भी आएगा। बस आलू को हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। ये ये देखिए आलू हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब आलू को हम साइड कर लेंगे और साइड में डाल देंगे हम आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, आधा छोटा सा टुकड़ा जो है हमने अदरक का लिया है उसे बारीक चॉप करके डाल दिया है। कुछ इसमें आप हरी मिर्च डाल दीजिए। ये लाल आपको इसलिए दिख रही है कि हमारी पड़े पड़े हरी मिर्च जो है वो लाल हो गई थी, वो है। थोड़ा हरा धनिया डाल दे, अच्छे से मिक्स कर दे इस तरह से। आप इसमें यदि जीरा नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बस ये देखिए मिक्स कर दीजिए। अब हमने क्या करना है, जो हमने कोटिंग करके रखा हुआ है साबूदाना वो डाल देंगे। इसमें थोड़ा नमक डाल दिया है। नमक आपने व्रत रखा है तो आप इसमें सेंधा नमक डाल दीजिए, नहीं तो दूसरा नमक भी चलेगा। थोड़ा हरा धनिया और डाल दिया है। अब इसमें कोट किया हुआ साबूदाना डाल देंगे और इस साबूदाने को हमने अच्छे से चलाना है और गैस की फ्लेम को हमने हाई पर कर लेना है ये साबूदाना डालकर। क्या होगा, हमने साबूदाना को जैसे रखा हुआ था थोड़ी देर के लिए चीनी नमक डाल के, तो कई बार पानी भी छोड़ देता है, वो अच्छे से इसमें सूख जाए, इसलिए हाई फ्लेम पर दो मिनट तक आपको इसे पकाना है। ध्यान रखें इस वक्त हमने हाई फ्लेम की हुई है, पर जब दो मिनट हो जाए तो उसके बाद गैस की फ्लेम को लो पर कर दीजिएगा और तीन मिनट तक हमने लो फ्लेम पर फिर से इसे चलाना है। उसके साथ क्या होगा, ये अच्छे से पक जाएगा और सारे मसाले जो भी है, नमक मिर्ची, इसमें सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा और इसका बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा। दाना दाना अलग होगा, जो इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर है वो हाई फ्लेम पर अपने आप से उड़ जाएगा। तो ये देखिए खिचड़ी हमारी कैसी बनकर रेडी हुई है। इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, दाना दाना बिल्कुल अलग है। और आप चाहें यदि आप नींबू खाते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं, आपका व्रत नहीं है तो। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा टेस्टी खिचड़ी बनी है। एक बार इस तरह से आप इस खिचड़ी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नींबू डाला नहीं है लेकिन हम इसमें साइड में नींबू रख रहे हैं, वो इसलिए रख रहे हैं कि किसी को पसंद है तो डाल सकता है। सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी खिचड़ी बनी है, बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको ये आज की खिचड़ी की रेसिपी कैसी लगी है। नवरात्रि है तो नवरात्रि नौ दिन की होती है। नौ दिन में हम आपके लिए अलग अलग तरह की रेसिपीज़ लेकर आएंगे नवरात्रि की, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारी सारी वीडियोस की जानकारी मिल सके। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। हैप्पी नवरात्रि, बाय।